चैनल का banner बनाना चाहते हो, जैसे कि आप देख सकते हैं Youtube Wale Baba हरे का सहारा, ये वाला हमारा banner. अगर आप इस तरीके से अपने चैनल का banner बनाना चाहते हैं, इसको लगाने से आपका चैनल बड़ा खूबसूरत दिखेगा। जो भी नया यूजर आएगा आपके चैनल पे, जैसे कि लोगो अच्छा बनाएंगे, banner अच्छा बनाएंगे, तो लोग अट्रैक्ट होते हैं कि एक अच्छा चैनल लगेगा, अच्छा चैनल लग रहा है, तो वो आपके चैनल को सपोर्ट भी करते हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं। तो ये जो banner है वो ससुरा बनेगा कैसे? अगर आप अपने मोबाइल फोन से बनाना चाहते, सीखना चाहते, किससे? पिक्सल लैब से। ये पिक्सल लैब से ही आप बना सकते हैं। पूरा तरीका आपको सिखाने वाले हैं इस वीडियो में। हमारे एक मित्र है अनमोल भाई, जिनका चैनल का नाम है टेक्निकल एसी। आपको पता है कि हम इनसे मिलने गए थे और इनको इन सभी चीजों को बहुत टैलेंट है। इनका चैनल है टेक्निकल एसी। ये भाई साहब आपको सिखाएंगे किस तरीके से, इन्होंने ही हमारा ये banner बना के दिया है। तो ये पूरा वीडियो हमने इनसे कहा कि पूरा वीडियो बना के दीजिए हमको, ताकि हमारी ऑडियंस जो पब्लिक है वो भी बना सके अपने मोबाइल फोन से। तो अगर आप सीखना चाहते हैं, एक अच्छा banner बनाना चाहते हैं, क्यों दूसरों को पैसा देंगे, आप भी तो कुछ सीखिए। तो मोबाइल फोन से banner बनाने के लिए कैसे आप पिक्सल लैब का यूज करके, ये भाई साहब आपको बताएंगे। और इनका चैनल है, अगर इनका वीडियो अच्छा लग जाए तो इनको सपोर्ट करिएगा। इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। टेक्निकल एसी बहुत अच्छे तरीके से बताया है, तो Bhai Ko Support जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और किस तरीके से banner ये वाला कैसा है comment करके बताइएगा। अगर आप बनाना चाहते हो तो वीडियो को देखो, समझो और कैसे banner बनाया जाता है वो चीजें सीखो और अपने खुद से ट्राई करो और बनाओ। और अपने चैनल का पूरा वो जो लुक है ना, इंटरफेस बदलो ताकि देखने में अच्छा लगे। अब देखो हमारा कैसा अच्छा लग रहा है। अगर ये दूसरी फोटो लगाते तो कैसे लगता, अजीब लगता ना, लेकिन अच्छे से सज गया तो कितना अच्छा लग रहा। तो भाई के चैनल को सपोर्ट करिएगा, इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। टेक्निकल एसी, इन्होंने ये वीडियो बना के दी है, तो हम इनको प्रमोट कर रहे हैं। हम चाहेंगे कि आप इन्हें सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Pixellab application के अंदर आ चुके हैं। तो सबसे पहले न्यू टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पर एक डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है। तो जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से ओके करने पे ये जो न्यू टेक्स्ट है डिलीट हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों अब आपको क्या करना है, एक बैकग्राउंड लेने के लिए आपको इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री डॉट का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर इमेज साइज पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर कस्टम पर आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाता है। YouTube channel banner का भी ऑप्शन मिल जाता है, यूट्यूब थंबनेल का भी ऑप्शन मिल जाता है, फेसबुक कवर आर्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। जो भी आप चीज़ बनाना चाहते हैं, तो अभी फिलहाल banner बनाना है, यूट्यूब चैनल आर्ट banner बनाना है। तो सबसे पहले YouTube channel banner पर क्लिक करना है और यहाँ से ओके कर देना है। ठीक है दोस्तों, ओके कर देने के बाद ना यहाँ से आपको बैकग्राउंड का कलर चेंज कर लेना है। तो यहाँ से मैं बैकग्राउंड का कलर बैक ब्लैक कलर रख लेता हूँ। चलो यहाँ से ना बैकग्राउंड का कलर मैं चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ से बैकग्राउंड का कलर आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है। तो चेंज हो जाने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ से मान लो आप जो भी पिक वगैरह लेना चाहते हैं अपने गैलरी में से, तो यहाँ पर प्लस का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आप प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाता है, जो कि टेक्स्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है, करंट डेट का भी ऑप्शन मिल जाता है, स्टिकर वगैरह बहुत सारे ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करना है। तो जैसे आप फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ पर गूगल पर ना आप जैसे जाइएगा क्रोम पर, तो इस तरीके का banner साइज का एक इमेज आपको पीएनजी डाउनलोड कर लेना है, ताकि जब भी आप banner बनाएं तो उस उस टाइम में ना आपका banner का जो साइज है परफेक्ट साइज बन पाए। ठीक है दोस्तों, चलो इसका भी मैं कलर यहाँ से चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पर आने के बाद ना यहाँ से मैं इसको भी कलर चेंज कर लेता हूँ, व्हाइट कलर रख लेता हूँ यहाँ से, ताकि banner बनाने में थोड़ा ईजी लगे। ठीक है ना, और यहाँ से टिक पर क्लिक कर देना। चलो इसको भी मैं साइज मेंटेनेंस कर लेता हूँ, यहाँ से इसको भी प्रॉपर साइज पर ला लेता हूँ। और साइज पर ला लेने के बाद ना इस इमेज को आपको लॉक करना है, तो लॉक करने के लिए सिंपल इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, इस वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन भी मिल जाता है, यहाँ से लॉक का ऑप्शन मिल जाता है। तो लॉक वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक कर दीजिएगा तो ये लॉक हो जाएगा, इधर उधर आपका इमेज नहीं होगा। ठीक है, फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पर आ जाना है और यहाँ से चलो Youtube Wale Baba का मैं लोगो ले लेता हूँ। लोगो ले लेने के बाद ना यहाँ से बीच सेंटर में इसको मैं लगा देता हूँ, बिल्कुल बीच सेंटर में लगाना है। ठीक है ना, तो बीच सेंटर में बिल्कुल लग चुका है, थोड़ा ऊपर कर लेते हैं और यहाँ पर क्लिक कर लेने के बाद इसको भी लॉक कर देते हैं। देख सकते हैं लॉक हो चुका है। अब इमेज वगैरह लेना है, जो कि सारा जो भी मैं इमेज डाउनलोड किया हूँ गूगल से किया हूँ, आप वहाँ से भी जाकर पीएनजी करके कलर पीएनजी और फायर पीएनजी टाइप कीजिएगा तो बहुत सारे आपको पीएनजी मिल जाएगा। ठीक है, तो चलो यहाँ से मैं ए वाला इमेज ले लेता हूँ पीएनजी, और यहाँ से इसको भी प्रॉपर तरीके से यहाँ से मैं सेट कर लेता हूँ। ठीक है, चलो यहाँ से मैं प्रॉपर तरीके से सेट कर लिया। सेट कर लेने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, और सारे पीएनजी पिक है जो कि मैं ले लेता हूँ एक एक करके। यहाँ से चलो पहले इस वाले पीएनजी को यहाँ से लॉक कर देता हूँ। लॉक कर देने के बाद इस वाले पीएनजी को भी यहाँ से मैं सेट कर लेता हूँ एकदम से प्रॉपर तरीके से। इसको भी यहाँ से लॉक कर देता हूँ। फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके एक और इमेज ले लेता हूँ यहाँ से और इसको इस साइड में यहाँ से लगा देता हूँ। ठीक है, और इसको भी यहाँ से मैं लॉक कर देता हूँ। चलो इसको भी लॉक कर दिया। अब आपको लॉक कर देने के बाद क्या करना है, यहाँ से आपको ना यहाँ से टेक्स्ट वगैरह आपको टाइप करना है। तो टेक्स्ट टाइप करने के लिए आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है, यहाँ से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्या चीज़ टाइप करना है, हारे का सहारा Youtube Wale Baba. ठीक है ना, हारे का सहारा यहाँ से टाइप करना है, हारे का सहारा। ठीक है, ऐसे टाइप कर देना है। टाइप कर देने का ना यहाँ पर आपको ये लगा देना है।
और इसका फॉन्ट चेंज करने के लिए ए पर क्लिक करना है और यहाँ ए भी फॉन्ट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा माई फॉन्ट पर आना है और यहाँ से फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना, जो कि मीडियम सिलेक्ट करना है। चलो यहाँ से मीडियम सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से पहले बोल्ड सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है ना। और इसको कलर ग्रेडिंग करने के लिए इसी में ऑप्शन मिल जाता है कलर ग्रेडिंग का, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन एक मिल जाता है कलर का ऑप्शन, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कलर का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है दोस्तों और यहाँ पर कलर ग्रेडिंग का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके जो भी आपका कलर अच्छा लगे, जो भी चॉइस है आपका कलर अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये कलर रख लिए हैं। कलर रख लेने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ से टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको टाइप कर लेना है Youtube Wale Baba, ठीक है। यहाँ से आपको टाइप कर लेना है Youtube Wale Baba, वाले बाबा, ठीक है। डन पर क्लिक करना है, ओके कर देना है। ओके जैसे क्लिक कीजिएगा तो इसका भी फॉन्ट यहाँ से चेंज कर लेता हूँ। चलो इसका भी फॉन्ट चेंज कर लिया। फॉन्ट चेंज कर लेने के बाद दोस्तों अब इसको थोड़ा इस साइड में कर देना है, ठीक है, साइड में कर लेना है। साइड में कर लेने के बाद इसको भी बोल्ड कर देते हैं। चलो माई फॉन्ट पर आकर इसको भी कर देते हैं और कलर ग्रेडिंग करने के लिए यहाँ से कलर ग्रेडिंग पर क्लिक करूँगा और यहाँ से इसको भी कलर ग्रेडिंग कर देते हैं। और इसमें ना शैडो देना है, तो शैडो देने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है शैडो का ऑप्शन, देख सकते हैं दोस्तों ये रहा शैडो का ऑप्शन। तो यहाँ से आपको क्लिक करके एक शैडो दे देना है, जो कि बैकग्राउंड में ना एक शैडो दिया जाता है। तो इसको आपको तीस परसेंट रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है, आपको तीस परसेंट रख लेना है। फिर से आपको एस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, इसको भी शैडो देकर तीस परसेंट रख लेना है, ठीक है। शैडो देने में क्या होता है दोस्तों, थोड़ा जो टेक्स्ट वगैरह होता है वो अट्रैक्टिव देखने लगता है। बस टेक्स्ट वगैरह को लॉक कर देते हैं हम। लॉक कर देने के बाद ना दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, चलो यहाँ पर फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ आपको एक चीज़ टाइप करना है जो मैं बता देता हूँ। यहाँ पर यूट्यूब टिप्स, ठीक है, यहाँ पे मैं टाइप कर लेता हूँ यूट्यूब, यूट्यूब, यूट्यूब हो गया टिप्स, ठीक है। यूट्यूब टिप्स टाइप करके ओके करना है यहाँ से और ओके कर देने के बाद ना इसको भी यहाँ पे फॉन्ट में चेंज कर लेता हूँ मीडियम, ठीक है। मीडियम यहाँ पे रखकर ओके कर देता हूँ। ओके कर देने के बाद ना चलो दोस्तों इसको यहाँ से आपको आप अपने अकॉर्डिंग ना थोड़ा ये कर दीजिएगा, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। बाकी इसको थोड़ा फॉन्ट बोल्ड करके मैं देखता हूँ बोल्ड करने में कैसा दिखता है, ठीक है। यहाँ से बोल्ड में बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है ना। तो उतना भी बोल्ड में उतना अच्छा नहीं लग रहा है, इसको बोल्ड नहीं रखते हैं, मीडियम कर देते हैं। यहाँ पर आ जाने के बाद इसको ना मीडियम कर देते हैं, ठीक है। मीडियम में थोड़ा अच्छा लगेगा दिखने में, ठीक है। यहाँ पर यूट्यूब टिप्स हो गया है, देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको थोड़ा ला देना है, ऐसे कर देना है। यूट्यूब टिप्स हो चुका है। अब आपको फिर से प्लस पर क्लिक करके फ्रॉम गैलरी पर आ जाना है और यहाँ पर ना एक यूट्यूब लोगो आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। चलो यहाँ पर लोगो ले लिया हूँ और यहाँ से लोगो डाल देना है। चलो इस लोगो को भी लॉक कर देते हैं, यूट्यूब टिप्स को भी लॉक कर देते हैं और इसमें थोड़ा शैडो दे देते हैं यूट्यूब टिप्स में, ठीक है ना। शैडो दे देते हैं, शैडो देने में थोड़ा अच्छा लगता है। तो चलो यहाँ से मैं शैडो दे देता हूँ, इसको भी तीस परसेंट हम रख लेते हैं। चलो इसको भी तीस परसेंट रख लेते हैं। तीस परसेंट रख लेने के बाद ना अब आपको फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्या टाइप करना है, ऑनलाइन अर्निंग, ठीक है। यहाँ से online online earning, E A R N I N G, earning, online earning आ चुका है। और फिर से इस पर क्लिक करना है और थोड़ा इसको भी ऐसे कर देना है। ज़्यादा बड़ा भी नहीं करना है दोस्तों, ठीक है ना, ज़्यादा बड़ा भी आपको नहीं करना है। और यहाँ से ये भी फॉन्ट पर आकर फिर से मीडिया फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ से इसको थोड़ा ड्रैग कर लेते हैं, थोड़ा लंबा कर लेते हैं, ठीक है। ठीक है दोस्तों, ऐसे कर लेने के बाद ना आपको ना ये करना पड़ेगा। एक मिनट दोस्तों, ये वाला फॉन्ट, ये वाला फॉन्ट चलो अनलॉक कर देते हैं। अनलॉक कर देने के बाद ना थोड़ा इस फॉन्ट को भी चेंज करके देख लेते हैं, ठीक है। चलो इस फॉन्ट को भी चेंज कर लिया और इस फॉन्ट को भी चेंज कर लेते हैं। थोड़ा देखने में अट्रैक्टिव लगना चाहिए, ऐसा banner बनाना चाहिए ना कि जो भी आपका banner देखे ना तो आपका banner एकदम से अट्रैक्टिव लगे। एक बार में ना आपका banner उसको पसंद आ जाना चाहिए। जो भी आपका चैनल पर banner देखेगा ना उनको लगना चाहिए हाँ भाई banner ए है, ऐसे लगना चाहिए। चलो यहाँ पर आ चुके हैं। आ जाने के बाद दोस्तों ना यहाँ से थोड़ा ये कर लेते हैं, अनलॉक कर देते हैं यूट्यूब टिप्स वगैरह के। चलो यहाँ से मैं यहाँ कर लेता हूँ थोड़ा, और चलो इसको भी कर लेते हैं यहाँ से यूट्यूब वाले को। चलो इसको लॉक कर देते हैं और यूट्यूब वाले को इधर कर लेते हैं थोड़ा, ऑनलाइन अर्निंग को भी इधर कर लेते हैं थोड़ा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ऑनलाइन अर्निंग के भी थोड़ा इधर कर लिए। इधर कर लेने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ से एक और आपको पीएनजी लेना है, जो कि ऑनलाइन अर्निंग का पीएनजी ले लेना है। चलो यहाँ से ऑनलाइन का पीएनजी अर्निंग ले लेना है। अर्निंग ले लेने के बाद ना यहाँ से थोड़ा नीचे कर लेना है, ठीक है। और इसको भी यहाँ से लॉक कर देना है, ऑनलाइन अर्निंग के थोड़ा नीचे कर लेना है। चलो यहाँ से ऑनलाइन अर्निंग का नीचे कर लिए हैं। नीचे कर लेने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, साइड में भी आपको बहुत सारे टेक्स्ट लिखना पड़ता है, जो कि थंबनेल banner देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगे, ठीक है। तो चलो यहाँ पर लिख लेता हूँ फेसबुक टिप्स। यहाँ से मैं फेसबुक, फेसबुक टिप्स, ठीक है, ओके कर देते हैं, डन पर क्लिक कर लेता हूँ। और यहाँ से इसको भी थोड़ा हल्का सा छोटा कर लेता हूँ और इस फॉन्ट को भी चेंज कर लेता हूँ। यहाँ से एवी फॉन्ट पर आना है और यहाँ से आपको चेंज कर लेना है, जो भी आप फॉन्ट डाउनलोड करना चाहते हैं यहाँ से आपको चेंज कर लेना है। चलो यहाँ पर ये फॉन्ट भी हो चुका है। फॉन्ट हो जाने के बाद यहाँ पर आपको एक और लोगो ले लेना है, फेसबुक का लोगो ले लेना है। चलो यहाँ से मैं फेसबुक का लोगो ले लेता हूँ। फेसबुक का लोगो ले लेने के बाद यहाँ पर आपको लगा देना है, ठीक है ना, फेसबुक का लोगो, ठीक है। फेसबुक का लोगो भी लगा देना है, इसको भी लॉक कर देना है, फेसबुक का भी लॉक कर देना है। और यहाँ से आपको फिर से प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेने के बाद ना यहाँ से आपको एक चीज़ टाइप कर लेना है, ओदर वीडियो। चलो यहाँ से मैं टाइप कर लेता हूँ ओदर वीडियो। फिर से डन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आ जाने के बाद यहाँ आपको फिर से ए वाले ऑप्शन पर आ जाने के बाद यहाँ से फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। चलो दोस्तों इस फॉन्ट को भी आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेने के बाद इसको थोड़ा बीच सेंटर में कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पर banner एकदम से प्रोफेशनल तरीके से बन चुका है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ आपको लाना है, जो कि चलो गुरुजी का यहाँ से मैं फ़ोटो ले लेता हूँ। गैलरी पर आ जाने के बाद ना यहाँ से मैं गुरुजी का फ़ोटो ले लेता हूँ। चलो यहाँ पर गुरुजी का फ़ोटो ले लेता हूँ और यहाँ पर साइड में लगा देता हूँ ताकि देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगे, ठीक है। और यहाँ से डुप्लीकेट कर लेते हैं, ठीक है ना। चलो कॉपी कर लेते हैं। कॉपी कर लेने के बाद यहाँ पर भी मैं वो वाला फ़ोटो लगा देता हूँ, ठीक है। यहाँ से थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं, थोड़ा सा हल्का सा बड़ा कर लेते हैं।
ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं एकदम से थंबनेल या banner बहुत ही प्यारा बन चुका है। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ और करना है, टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर यानी कि फ्रॉम गैलरी पर आ जाना है। गैलरी पर आ जाने के बाद दोस्तों आपको ऐसा इमेज आपको ले लेना है, गूगल पर आपको मिल जाएगा पीएनजी। और यहाँ से मैं ड्रैग करके इसको छोटा कर लेता हूँ, हल्का सा छोटा कर लेता हूँ ड्रैग करके, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। पहले इस इमेज को लॉक कर देते हैं, पहले इस इमेज को लॉक कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से मैं इमेज को लॉक कर देते हैं, दोनों इमेज का, उधर वीडियो का भी लॉक कर देते हैं। और यहाँ से जो ड्रैग किए हैं इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं हम, ठीक है ना। ज़्यादा बड़ा भी नहीं रखेंगे, बड़ा रखने में वो होता है ना, उतना अट्रैक्टिव भी नहीं लगता है बड़ा रखने में, समझ रहे हैं बात को। और थोड़ा सा लोगों को ना बड़ा कर लेते हैं, ये वाले लोगों का, बाबा वाले लोगों का थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है, बाबा वाला लोगों का। पहले इसको लॉक कर देते हैं हम, यहाँ पर ना बाबा वाला लोगों का थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। चलो बाबा वाला लोगों का भी बड़ा कर लिए हैं, लोगों का भी यहाँ से मैं लॉक कर देता हूँ। लॉक कर देने के बाद दोस्तों अब आपको एक चीज़ करना है, यहाँ पर फेसबुक भी दिया गया। अब आपको यहाँ पे टाइप करना है क्या, यहाँ पे एक चीज़ आपको टाइप करना है, क्या टाइप करना है यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है एक चीज़। चलो इसको पहले मैं यहाँ से लॉक कर देता हूँ। लॉक कर देने के बाद ना यहाँ पर आपको टेक्स्ट वाले पर आना है, न्यू टेक्स्ट पे, और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है एवरी, एवरी, यहाँ से लैंग्वेज चेंज कर लेते हैं थोड़ा, every day learn, every day learn some, यहाँ से सोम न्यू, ठीक है। इस तरीके से आपको टाइप कर लेना है और इसका फॉन्ट रहने देते हैं यहाँ पे नॉर्मल फॉन्ट, ये भी फॉन्ट पर आते हैं और इसको कर लेते हैं मीडियम, मीडियम कर लेने के बाद इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। छोटा कर लेने के बाद ना यहाँ पे मैं ड्रैग करके लगा देता हूँ। ड्रैग करके लगाने के बाद ना यहाँ से इसको भी कलर ग्रेडिंग कर लेते हैं। आप भी अपने हिसाब से कलर ग्रेडिंग कर लीजिएगा। यहाँ से चलो मैं कलर पर आता हूँ और यहाँ से कलर ग्रेडिंग कर लेता हूँ, ठीक है। आप अपने हिसाब से कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, बाकी आपका मर्जी। यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ से एक कलर सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों, जो कि रेड कलर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आप कलर कलर सेलेक्ट करना चाहते हैं। और यहाँ पर ना आपको इस तरीके से यहाँ से एक ब्लैक कलर ले लेना है। यहाँ से आपको ए वाला में रेड कलर ले लेना है, ठीक है ना, रेड कलर। यहाँ से चलो मैं रेड कलर ले लेता हूँ और यहाँ ब्लैक कलर ले लेता हूँ, ठीक है। ओके पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं थंबनेल यानी कि banner एकदम से प्रोफेशनल तरीके से बन के यहाँ से रेडी हो चुका है। बाकी इस फॉन्ट को भी आप चेंज करना चाहते हैं ना तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। देखो चलो यहाँ से फिर से मैं फॉन्ट करके आपको चेंज करके बताता हूँ। तो देख लीजिए फॉन्ट भी चेंज हो रहा है। बाकी आपको नॉर्मल चाहिए तो यहाँ से नॉर्मल भी यानी कि मीडियम भी रख सकते हैं। मीडियम देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगता है। और दोस्तों आप जितना ज़्यादा मेहनत कीजिएगा banner को बनाने में, जितना ज़्यादा आप टाइम दीजिएगा उतना बेहतर आप banner बना सकते हैं। ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो नॉर्मल banner बना है। आप जितना ज़्यादा इसमें मेहनत दीजिएगा ना, टाइम दीजिएगा, उतना अट्रैक्टिव आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए banner बना सकते हैं। बाकी आपको क्या करना है, ये जो लाइनिंग है banner का साइज को उसे हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मान लो उसे हटाने के लिए ना फिर से इस पर लेयर वाले पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको रिमूव कर देना है। रिमूव जैसे कर देना है तो आप देख सकते हैं banner एकदम से बहुत ही प्यारा बन के रेडी हो चुका है। आप इसी ट्रिक को इस्तेमाल करके ना आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए प्रोफेशनल यूट्यूब channel art यानी कि banner बना सकते हैं दोस्तों। अब आपको क्या करना है दोस्तों, banner तो रेडी हो चुका है। अब सेव करने के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिल जाता है। एक तो यहाँ से भी आप सेव कर सकते हैं और एक आप यहाँ थ्री डॉट पर भी क्लिक करके, जैसे कि मैं बता देता हूँ, यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से एक ऑप्शन मिल जाता है इमेज एक्सपोर्ट का, यहाँ से भी आप सेव कर सकते हैं, बाकी आपका मन। तो चलो मैं आपको सेव करके दिखाता हूँ, क्योंकि सेव सेव करने पे ना एड वगैरह शायद आएगा कि नहीं, मैं देख लेता हूँ। तो चलो यहाँ से मैं सेव करके दिखाता हूँ। न्यू प्रोजेक्ट से भी आप सेव कर सकते हैं, सेव एज प्रोजेक्ट। आपको पहले इस पर क्लिक करना है ताकि कुछ भी खराबी हो तो आप ना इसमें एडिटिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ YouTube banner, ठीक है ना, यहाँ पे YouTube banner लिख देता हूँ और ओके कर देता हूँ। और यहाँ से चलो सेव हो चुका है, ठीक है ना, वो भी सेव हो चुका है। फिर से आपको सेव करना है गैलरी में, तो यहाँ से सेव एज इमेज पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सेव टू गैलरी पर क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं ये भी सेव हो चुका है। और देखो आप लोग दोस्तों comment करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो Youtube Wale Baba का banner बना है आप लोगों को कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। और आप भी अपने यूट्यूब चैनल के लिए banner बनाना चाहते हैं ना, तो आपको क्या करना है, जितना ज़्यादा आप इसमें टाइम दीजिएगा ना, इससे भी बेहतर आप banner बना सकते हैं।
तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो और banner से banner बनाने का पूरा आपको तरीका पता चल गया होगा आखिर किस तरीके से banner बनाया जाता है।
I hope दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के देखने के बाद आप भी अपने YouTube चैनल के लिए एक प्रोफेशनल banner यानी कि channel art आप बना सकते हो। और जो भी मटेरियल वगैरह यूज किए हैं सारा मटेरियल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा।